दोस्तों, अगर आपके टमाटर के प्लांट में फ्लावर ड्रॉपिंग की प्रॉब्लम आ रही है, यानी फूल झड़ने की समस्या आ रही है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक छोटा सा ट्रिक बताऊंगी जिसको अगर आप अपनाएंगे तो आपका एक भी जो टमाटर का फूल है वो झड़ेगा नहीं और सारे के सारे जो फूल है वो फल में कन्वर्ट होंगे। तो दोस्तों, ऐसे तो टमाटर के फ्लावर ड्रॉपिंग यानी उसके फूल झड़ने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। उन सभी कारणों पे मैंने डिटेल वीडियो ऑलरेडी अपने चैनल पे शेयर की हुई है। लेकिन उसका एक मेन कारण ये भी होता है कि जो टमाटर का फूल है वो सही से पॉलिनेट नहीं हो पा रहा, जिसकी वजह से वो फल बनने से पहले ही पीला होकर वो सूख के झड़ जा रहा है। ऐसे तो टमाटर के जो फूल होते हैं उसको अलग से पॉलिनेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि टमाटर के जो फूल हैं उसमें जो मेल और फीमेल पार्ट होता है वो सेमी फ्लावर में होता है। मतलब जो पॉलन होता है और जो स्टिग्मा होता है वो सेम फूल में होता है। तो किसी भी फूल को पॉलिनेट होने के लिए उसके स्टिग्मा पे उसका पॉलन गिरना ज़रूरी होता है। तो क्योंकि जो टमाटर के फूल होते हैं वो जनरली नीचे की साइड झुके होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि ग्रेविटेशन यानी गुरुत्वाकर्षण की वजह से भी और हवा वगैरह चलने की वजह से भी या हनी बीज वगैरह जो मधुमक्खियाँ वगैरह आती हैं आपके garden में, उसके द्वारा भी टमाटर के जो फूल हैं वो सेल्फ पॉलिनेट हो जाते हैं। मतलब वो खुद से पॉलिनेट हो जाता है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारे इन्वायरमेंटल फैक्टर्स जैसे टेम्परेचर डिफरेंस होता है या वातावरण में कोई भी चेंजेस होते हैं, ह्यूमिडिटी फैक्टर वगैरह की वजह से जो टमाटर के फूल हैं उसमें पॉलन सही से बन नहीं पाते, यानी ज़्यादा मात्रा में पॉलन नहीं बनते, जिसकी वजह से पॉलन सही से स्टिग्मा पे गिरता नहीं है और वो पॉलिनेट नहीं हो पाता। और ऐसा भी होता है कि मान लीजिए आपके garden में, आपके एरिया में हवा वगैरह कम चल रही है या कोई भी और भी कारण हो सकता है जिसकी वजह से टमाटर का फूल कभी-कभी खुद से पॉलिनेट नहीं हो पाता और वो सूख के झड़ के गिर जाता है। उसके लिए आपको एक छोटा सा ट्रिक अपनाना है कि जो टमाटर का फूल होता है उसको आप ऐसे हल्के हाथों से ऐसे टिकल कर देंगे, मतलब ज़्यादा नहीं, एकदम हल्के हाथों से आपको ऐसे टिकल करना है, यानी टैप करना है। इससे क्या होगा कि जो भी पॉलन है आपका टमाटर के फूल में वो बहुत ही आसानी से स्टिग्मा पे गिर जाएगा और जितने भी टमाटर के फूल हैं आपके वो पॉलिनेट हो जाएंगे। अब देखो, ज़्यादा नहीं करना है, एकदम हल्के हल्के हाथों से आपको टिकल करना है। तो सभी फूलों में आप ऐसा कर सकते हैं, जब भी आपको टाइम मिले आप हल्के हाथों से ऐसे सारे फ्लावर्स में टिकल कर दिया करें। इससे बहुत ही आसानी से जो पॉलन है वो स्टिग्मा पे गिर जाता है। स्टिग्मा एक डंटी, पतली सी डंटी टाइप की, आप जब फूल को ऐसे सीधा करोगे तो आपको एक पतली सी डंटी टाइप की दिखेगी, वो मतलब वो उसका स्टिग्मा है फूल का। और फूल के अंदर पॉलन होता है, यानी पॉलन जो पराग होता है। तो आप अपने हाथों से भी कर सकते हैं या फिर एक टूथब्रश आता है, अगर आपके पास वो टूथब्रश है जो वाइब्रेटर वाला होता है जिसमें वाइब्रेशन वाली इफ़ेक्ट आती है, वो वाला अगर आपके पास टूथब्रश है तो उससे आप कर सकते हैं। तो जैसे मेरे पास तो वाइब्रेटर वाला नहीं है, बट आपको मैं नॉर्मल ब्रश के थ्रू दिखा रही हूँ कि आपको क्या करना है, जो वाइब्रेटर वाला टूथब्रश है उसको आपको फ्लावर्स के नीचे ऐसे लगा देना है। तो इससे वाइब्रेशन की इफ़ेक्ट क्रिएट होगी। वाइब्रेशन की इफ़ेक्ट मतलब जो हनी बीज वगैरह या फिर जो भौरे वगैरह आते हैं वो क्या करते हैं कि इसके नीचे जब लगते हैं फूल में तो वो वाइब्रेशन का इफ़ेक्ट ही क्रिएट करते हैं। तो सेम हनी बी और भौरे वाला इफ़ेक्ट आपका ये वाइब्रेटर टूथब्रश से क्रिएट होगा और आपका जो फूल है वो मधुमक्खियों के टाइप ही पॉलिनेट हो जाएगा। जो मधुमक्खियाँ जो काम करती हैं वो सेम काम जो ये वाइब्रेटर टूथब्रश करेगा। तो या तो आप फूलों के नीचे रख दें या जो फूल फ्लावर की डंडी है उस पर आप टूथब्रश को ऐसे रख देंगे तो वो पॉलिनेट हो जाएगा। एकदम हल्के हाथों से वाइब्रेटर टूथब्रश को आपको ऐसे सटाना है। और सबसे इजी और समय बचाने का मेथड ये है कि पूरे टमाटर के प्लांट को ही आप एक बार हल्का ऐसे हिला दें, मतलब थोड़ी देर तक, ऑलमोस्ट 20 से 30 सेकेंड तक आपको पूरे टमाटर के प्लांट को हल्के हाथों से ऐसे हिला देना है। ऐसे जितने भी टमाटर के फूल लगे होंगे टमाटर के प्लांट में, सभी एक साथ पॉलिनेट हो जाएंगे। तो आपको बहुत ध्यान से उसको हिलाना है, ज़्यादा नहीं आप प्रेशर लगाएं क्योंकि जो टमाटर की जो स्टेम होती है वो बहुत ही ज़्यादा नाजुक होती है। तो दोस्तों बहुत ही बेसिक ट्रिक्स हैं ये तीनों। इस, इसके थ्रू आप क्या कर रहे हैं कि जो ऑलरेडी टमाटर के फूल के अंदर जो पॉलन मौजूद है उसको आप स्टिग्मा पे गिरने पे मदद कर रहे हैं। लेकिन ट्रिक बहुत बेसिक है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा कारगर ट्रिक है। इसको अपनाने के बाद एक भी जो आपका टमाटर का फूल है जो पॉलिनेशन की वजह से सूख के झड़ के गिर रहा है वो एक भी नहीं गिरेगा और जितने भी आपके टमाटर के फूल हैं वो सारे के सारे फल में कन्वर्ट होंगे। तो इसको आप अपना के देखें जब भी आपको समय मिलता है या फिर आप garden में ऐसे घूमते हो तो आपके पास जैसे मैंने बताया कि अगर समय की कमी वगैरह है तो आपको एक एक फूल को टैप करने की ज़रूरत नहीं, या फिर वाइब्रेटर ब्रश से भी आपको पूरा जो एक एक फूल है उसको वाइब्रेट करने की ज़रूरत नहीं है। बेटर होगा कि आप पूरा प्लांट ही एक बार हल्के हाथों से 10 से 20 सेकंड तक अगर हिला दिया करेंगे तो जितना भी पॉलन फ्लावर्स में है वो सभी आसानी से स्टिग्मा पे गिर पाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे एक भी जो टमाटर के फूल हैं वो झड़ते नहीं और सारे के सारे जो फूल हैं वो फल में कन्वर्ट होते हैं, क्योंकि मैं जब भी मुझे टाइम मिलता है तो पूरा टमाटर का प्लांट या फिर जो टमाटर की स्टेम या जिससे मैंने टाई अप किया हुआ है टमाटर के प्लांट को उसको पूरा हिला देती हूँ। तो उससे सभी के सभी जो फूल हैं बहुत ही आसानी से पॉलिनेट हो जाते हैं और सभी के सभी जो हैं फल में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो आप भी ये तरीका अपना सकते हैं, बहुत ही बेसिक टिप्स है और ट्रिक्स है, लेकिन बहुत ही कारगर ट्रिक है। और दोस्तों और भी बहुत सारे कारण होते हैं टमाटर के फूल झड़ने के, उन सभी पे मैंने डिटेल वीडियो अपने चैनल पे शेयर की है। तो आप आपके garden में अगर टमाटर के फूल झड़ने की बहुत ज़्यादा समस्या आ रही है तो आप वो वीडियो भी जाकर चेकआउट कर सकते हैं। उम्मीद है आज की ये छोटी सी जानकारी आपके लिए यूज़फुल रही होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए then please please like share and subscribe my channel. और भी gardening रिलेटेड या फिर टमाटर के प्लांट से रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरीज है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन पे पूछ सकते हैं, मैं उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करूँगी। At last, thanks for watching.